तो आगे चलते हैं। itihas ke srot, जो कि आपके एग्जाम में आता है, यहाँ से प्रश्न। itihas ke srot का मतलब ये जो हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा गया, इसको लिखने के लिए सामग्री कहाँ से ली गई, itihas ke srot वही सब होंगे। तो देखिए, itihas ke srot को दो भागों में वर्गित वर्गीकृत करने वाले विद्वान हैं। मतलब इति, itihas ke srot को दो भागों में बांटने वाले विद्वान कौन हैं? डॉक्टर रामकुमार वर्मा हैं। दो भागों में बांटे हैं, एक तो अंतःसाक्ष्य, एक क्या है अंतःसाक्ष्य, और एक है बाह्य साक्ष्य। ठीक है, दो भागों में बांटे हैं, एक अंतःसाक्ष्य एक बाह्य साक्ष्य। और अंतःसाक्ष्य को डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी ने अधिक प्रमाणिक माने हैं। ठीक है, अंतःसाक्ष्य जो है इसको डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी ने ज़्यादा प्रमाणिक माने हैं। ठीक है, इसके आगे चलते हैं। अब यहाँ से शुरू हो जाता है। ठीक है, क्या शुरू हो जाता है? इतिहास के स्रोत, मतलब हिंदी साहित्य के इतिहास लिखने के, जब हिंदी साहित्य का इतिहास जब लिखे विद्वान लिखे सभी, तो स्रोत कहाँ से लिए, वही स्रोत इसमें दिया गया है। तो देखिए, पहला चौरासी वैष्णवन की वार्ता व दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता के रचनाकार कौन हैं? तो गोकुलनाथ हैं, 1625 विक्रम संवत में लिखे। पुष्टि मार्ग में दीक्षित भक्त कवियों का परिचय किसकी रचना में है? तो गोकुलनाथ की रचना में है। ठीक है, गोकुलनाथ जो ये लिखे हैं ऊपर जो अभी यहाँ देख रहे हैं। इसके बाद सूरदास के बारे में सबसे अधिक जानकारी किस रचना में मिलती है? तो सूरदास के बारे में सबसे अधिक जानकारी चौरासी वैष्णवन की वार्ता में मिलती है। भक्तमाल के रचनाकार हैं, तो भक्तमाल के रचनाकार कौन हैं? नाभादास हैं। नाभादास को नारायण दास भी कहा जाता है। रचना काल इसका है 1642 विक्रम संवत। इसके आगे चलते हैं। 316 छप्पय छंदों में 200 भक्त कवियों का जीवन परिचय किसमें है? तो ये है भक्तमाल में है, जिसमें से 116 राम भक्त कवि हैं, चौरासी कृष्ण भक्त कवि हैं। इसके बाद देखते हैं, तुलसी को सबसे बड़ा कवि किस रचनाकार ने तथा किस रचना में माना? तो तुलसी को सबसे बड़ा कवि नाभादास ने माने हैं, किस रचना में? भक्तमाल में। मूल गोसाई चरित के रचनाकार हैं, मूल गोसाई चरित के रचनाकार हैं बेणी माधवदास, इन्हीं को बेनी माधवदास भी कहा जाता है। ये तुलसी के शिष्य थे। कौन? बेनी माधवदास।
मूल गोसाई चरित में किस कवि की अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन है? अतिशयोक्तिपूर्ण का मतलब होता है बढ़ा चढ़ा करके। तो दोहा चौपाई त्रोटक छंदों में तुलसी का जीवन परिचय है, जो कि बढ़ा चढ़ा कर मतलब अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन है इसमें। किसमें? मूल गोसाई चरित में तुलसी का अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन है, मतलब जीवन परिचय तुलसी का है इसमें, कहने का मतलब। इसके बाद मानस का हंस किस रचना के आधार पर लिखा गया? तो मानस का हंस लिखा गया मूल गोसाई चरित के आधार पर लिखा गया है। भक्त नामावली के रचनाकार व रचना काल क्या है? भक्त नामावली के रचनाकार हैं ध्रुवदास और रचना काल है सोलह सौ अट्ठानवे विक्रम संवत। भक्त नामावली में कितने कवियों का परिचय तथा अंतिम नाम किसका है? तो भक्त नामावली में कितने कवि, कवियों का परिचय तथा अंतिम नाम किसका है? तो देखिए, ये, ये तो पहली बात ये पद्य रचना है भक्त नामावली और 116 भक्त कवियों का परिचय है, अंतिम नाम है इसमें नाभादास का। इसके बाद देखते हैं कविरत्नमाला किसकी रचना है, इसका रचना काल क्या है तथा इसमें कितने कवियों का परिचय है। तो देखिए कवि इसके हैं हरिराय तुलसी। हरिराय तुलसी, ये तुलसी का मतलब ये नहीं भक्ति काल में जो रामचरित मानस लिखे हैं वो तुलसी नहीं है, ये दूसरे तुल, तुलसी हैं, इनका नाम हरिराय है, ठीक है। और समय की बात की जाए तो समय है सत्रह सौ बारह विक्रम संवत, परिचय चौहत्तर भक्त कवियों का परिचय है इसमें, ठीक। तो यही है इसमें। कालिदास हजारा के रचनाकार वो रचनाकाल बताइए। तो कालिदास हजारा के रचनाकार और रचनाकाल, तो रचनाकार हैं कालिदास त्रिवेदी, रचनाकाल है सत्रह सौ पचहत्तर विक्रम संवत। दो सौ बारह भक्त कवियों के एक हजार पदों का संकलन किस रचना में है? तो कालिदास हजारा में है, ठीक। शिव सिंह सरोज का आधार ग्रंथ कौन सी रचना है? तो शिव सिंह सरोज का आधार ग्रंथ है कालिदास हजारा। आधार ग्रंथ मतलब इसी के आधार पर कालिदास ए शिव सिंह सरोज लिखा गया है कालिदास हजारा के आधार पर, ठीक है। आगे देखते हैं काव्य निर्णय के रचनाकार व रचनाकाल बताना है। तो काव्य निर्णय भिखारी दास की रचना है, सत्रह सौ बयासी विक्रम संवत में है इसका रचनाकाल। इसके बाद मुख्यतः रीति ग्रंथ है किंतु कुछ इतिहास विषयक जानकारी भी मिलती है, तो किसमें मिलती है? काव्य निर्णय में मिलती है। कवि नामावली के रचनाकार व रचनाकाल बताना है। तो कवि नामावली के रचनाकार हैं सूदन और विक्रम संवत 1810 में लिखी गई है।
दस कवित छंदों में दस कवियों का परिचय किस रचना में है? तो कवि नामावली में है। राग सागरोद्भव राग के रचनाकार व रचनाकाल हैं, मतलब रचनाकार इसके कौन है और रचनाकाल क्या है? तो कृष्णानंद इसके रचनाकार हैं और उन्नीस सौ विक्रम संवत में ये लिखी गई है। श्रृंगार संग्रह के रचनाकार व रचनाकाल, तो श्रृंगार संग्रह सरदार कवि की रचना है और इसका रचना काल है 1904 विक्रम संवत। 125 से अधिक रचनाकारों का परिचय, उनकी रचनाओं के उदाहरण, काव्यांगों की विवेचना किसमें है? तो श्रृंगार संग्रह में है। कवि रत्नमाला के रचनाकार व रचनाकाल, तो कवि रत्नमाला के रचनाकार हैं मुंशी देवी प्रसाद और रचनाकार, रचनाकाल मतलब समय इसका उन्नीस सौ अड़सठ Vikram Samvat. Gorakhnath and the Kanphata Yogis के रचनाकार व रचनाकाल, तो ब्रिग्स इसके रचनाकार हैं। ब्रिग्स कहिए चाहे ब्रिग्ज कहिए, एक ही मतलब हुआ। और रचना काल यानी समय इसका है 1955 विक्रम संवत। इसके आगे देख लेते हैं थोड़ा एक और है प्रश्न। राजस्थान के 108 रचनाकारों का परिचय, उनके कवित सवैयों का संग्रह किसमें है? तो कवि रत्नमाला में है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और, और कमेंट करेंगे और वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। ठीक है, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। ठीक है, तो हम मिलते हैं फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।